बोलिए शंभु नारायण भगवान की जय। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सिंह राशि के बारे में और कन्या राशि के बारे में कि 21, 22 और 23 जून का समय इनके लिए कैसा रहेगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि ये समय कुछ खास रहने वाला है, कुछ चमत्कारिक, कुछ मज़ेदार, कुछ रोमांटिक समय ये रहने वाला है। इसमें आपके जीवन में 21, 22 और 23 तारीख को क्या उतार क्या चढ़ाव होगा हम जानने वाले हैं। लेकिन आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे website Mishra for you dot com को एक बार ज़रूर विजिट करें। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है जिस पे क्लिक करके भी आप वहां पहुंच सकते हैं। मित्रों, इसके अलावा अगर आप मुझसे अपने भविष्य के बारे में पर्सनली जन्म कुंडली अथवा हस्तरेखा के अनुसार जानना चाहते हैं तो आप मुझसे मेरे WhatsApp number seven zero six two seven five seven nine nine six पर में संपर्क कर सकते हैं, जिस पे आपको आपके भविष्य के बारे में सारी बातें बता दी जाएंगी और आपके जीवन में अगर कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो उसका समाधान भी बता दिया जाएगा। मित्रों, चंद्रदेव जो हैं सो अभी मिथुन राशि में विराजमान हैं और मिथुन राशि में चंद्रदेव के बैठने के कारण सिंह और कन्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा हम जानेंगे, क्योंकि हमारा जो ये राशिफल है वो चंद्र राशि पर में आधारित है। आइए अब हम जानते हैं अपने सहयोगी मंजय ठाकुर की आवाज़ में सिंह और कन्या राशि वालों का 21, 22 और 23 तारीख का समय कैसा रहेगा।
दोस्तों, आइए सबसे पहले हम सिंह राशि के बारे में जानते हैं कि 21, 22 और 23 जून का समय उन जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, ग्यारहवें भाव में मित्र बुध की राशि पर स्थित चंद्रमा के प्रभाव से जातक को बाहरी स्थानों के संबंध से लाभ प्राप्त होगा, किंतु इतना ही नहीं, इस लाभ के साथ-साथ खर्च भी बेहद होने की संभावना है। कहने का मतलब हुआ कि लाभ जिस अनुपात में आएगा खर्च भी उसी अनुपात में ही होता चला जाएगा, उनके पास जमा राशि कुछ नहीं बच पाएगी। दोस्तों, सातवीं मित्र दृष्टि से पंचम भाव को देखने के कारण विद्या, बुद्धि तथा संतान के पक्ष में भी कुछ कमी आएगी। बाहरी तौर पर ऐसा जातक धनी समझा जाएगा, तो दोस्तों आइए अब हम इसे बारी-बारी से एक एक कर इसकी चर्चा करते हैं, इसे समझने का कोशिश करते हैं। सबसे पहला है मस्तिष्क और बुद्धि। दोस्तों ऐसे जातकों का इन दिनों मस्तिष्क और बुद्धि की स्थिति सामान्य सी रहेगी, क्योंकि इन्हें हर क्षेत्र से लाभ के साथ-साथ हानि का भी सामना करना पड़ रहा है। इनकी बुद्धि सामान्य सी बनी हुई रहेगी। धन और संपत्ति, धन और संपत्ति की स्थिति इन दिनों सामान्य सा देखा जा रहा है, ज़्यादा अच्छा भी नहीं, ज़्यादा खराब भी नहीं। दोस्तों भाई बहन के बीच का जो संबंध है वो अच्छा दिख रहा है। इनके भाई बहन के बीच का जो संबंध है और अन्य कौटुंबिक जनों का जो नाता है इनका अच्छा रहेगा। माता से सामान्य स्नेह मिलेगा। भूमि और भवन की स्थिति भी अच्छी रहेगी। संतान इनके अधीनस्थ रहेंगे, संतान इनकी आज्ञा का पालन करेंगे और विद्या के क्षेत्र में भी ये प्रोन्नति करेंगे। इन दिनों ऐसा देखा जाता है कि रोग और शत्रु से ये बिल्कुल मुक्त रहेंगे। प्रेम और विवाह का संबंध इन दिनों इनके बीच बहुत ही अच्छा रहेगा। इन दिनों ये ऋण और संकट से मुक्त रहेंगे। धर्म में जोर शोर से भाग लेंगे। धर्म से इनका भाग्य में भी कुछ परिवर्तन आता हुआ नजर आ रहा है। पिता से सामान्य स्नेह मिलेगा। व्यवसाय इनका खूब बढ़िया चलेगा, किंतु नौकरी की स्थिति सामान्य बनी रहेगी। आय, आय के क्षेत्र में आमदनी तो अच्छी होगी, चारों तरफ से आमदनी आएगी, किंतु वो आमदनी इनके पास टिक नहीं पाएगी, वो जैसे आएगी वैसे चली भी जाएगी। किंतु खर्च का जो खर्च का जहाँ तक सवाल है मित्रों, ये खर्च भी उसी अनुपात में करेंगे ताकि इन्हें ऊपर से कर्ज ना हो सके। अतः ये हानि के दृष्टिकोण में हानि इनको नहीं हो सकता है। अब दोस्तों, अब हम कन्या राशि के बारे में सुनते हैं कि 21, 22 और 23 जून का समय कन्या राशि वाले जातकों का कैसा रहने वाला है। दोस्तों, दसवें भाव में मित्र बुध की राशि पर स्थित चंद्रमा से प्रभाव, सॉरी, चंद्रमा के प्रभाव से जातक को राज्य, पिता एवं व्यवसाय के पक्ष से पूर्ण लाभ तथा सम्मान मिलेगा। ऐसा देखा जाता है कि इन दिनों का समय जो है, ऐसे जातकों को अपने राज्य से भी मान, सम्मान, ऐश्वर्य, उनकी जयगाथा हर चीज मिलने की संभावना है। पिता से खूब प्यार मिलेगा। पिता और बीच, पिता और पुत्र के बीच बहुत ही बढ़िया तालमेल बनेगा। व्यवसाय का पक्ष भी इनकी ओर है, अर्थात व्यवसाय भी इनका खूब बढ़िया चलेगा। व्यवसाय से इन्हें काफ़ी प्रोन्नति मिलने की संभावना है। ऐसा व्यक्ति धनी, सुखी तथा यशस्वी होगा। क्यों नहीं दोस्तों, जिन्हें हर तरह का सपोर्ट मिल रहा है, हर तरह से सहायता मिल रहा है, तो उसका जीवन सुखी नहीं होगा तो और क्या होगा। जिसको अपने राज्य से, अपने पिता से, अपने व्यवसाय धंधा से हर ओर लाभ ही लाभ है, सुख ही सुख मिल रहा है, तो उसका जीवन कैसा हो सकता है। दोस्तों, उसका जीवन तो धनी, सुखी और यशस्वी स्वाभाविक है, ये अवश्य होने की पूर्ण संभावना है। सातवीं मित्र दृष्टि से चतुर्थ भाव को देखने से भूमि, भवन तथा माता का सुख भी पर्याप्त मिलता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों, आइए अब इसे पुनः बारी-बारी से एक-एक करके संक्षेप में चर्चा करते हैं। पहला, मस्तिष्क और बुद्धि। जैसा कि इन जातकों में देखा गया है कि इन्हें अपने राज्य, माता पिता, व्यवसाय के पक्ष से पूर्ण लाभ प्राप्त हो रहा है, यानी कि कुल मिलाकर इनका जो मानसिक संतुलन है, मानसिक स्थिति है, पूर्णतः अच्छी है। मस्तिष्क इनका अच्छा रहेगा, किसी प्रकार का कुरीतियां उत्पन्न नहीं हो सकती है। धन और संपत्ति का क्षेत्र है, धन और संपत्ति के क्षेत्र में भी इन्हें काफ़ी प्रोन्नति मिलेगी, काफ़ी लाभ मिलेगा। भाई बहन का सुख इन्हें सामान्य सा रहेगा। भाई बहन के बीच का जो तालमेल है उतना बढ़िया नहीं होगा जितना इन्हें अपने माता और पिता से सपोर्ट मिल रहा है। दोस्तों, माता से, भूमि से और भवन से माता का खूब बढ़िया स्नेह मिलेगा। भूमि और भवन की स्थिति सामान्य रहेगी।
संतान से अच्छा सुख प्राप्त करेंगे। संतान इनके आज्ञा के अधीन होंगे, संतान इनकी आज्ञा का पालन करेंगे। विद्या कुशाग्र होगा, विद्या के क्षेत्र में भी ये काफ़ी अग्रसर होंगे। रोग और शत्रु से वंचित रहेंगे। इन दिनों प्रेम और विवाह का संबंध है तो प्रेम और विवाह का संबंध इनका सामान्य सा दिख रहा है। ऋण, ऋण के क्षेत्र में ये ऋण से मुक्त हैं, ऋण इनको छू भी नहीं सकता और किसी प्रकार का संकट भी इन्हें स्पर्श नहीं कर सकती। धर्म के क्षेत्र में ये काफ़ी जोर शोर से भाग लेंगे, धर्म में स्नेह और श्रद्धा जुटाएंगे। इनका भाग्य खूब बढ़िया साथ देगा, पिता का प्यार मिलेगा। व्यवसाय और नौकरी में भी अच्छी प्रोन्नति होने की संभावना है। इनका आय अच्छा होगा, लाभ भी अच्छा होगा, खर्च सामान्य रहेगा, जिससे ये रुपया पैसा धन दौलत बचा पाएंगे, आगे का इनका विकास होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन के बटन को दबाकर <clears throat> जितने भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप से जुड़े हुए व्यक्ति हैं उन सभी जगहों पर इस वीडियो को शेयर कर दें। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। कमेंट में लिखें जय शंभू नारायण।
बोलिए शंभु नारायण भगवान की।